नमस्कार, आप देख रहे हैं जियो न्यूज़। तो दोस्तों, वक्त हो गया है दिन भर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक जियो न्यूज़ को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर जियो न्यूज़ को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
सुप्रीम कोर्ट का पटाखों पर प्रतिबंध के आदेश में हस्तक्षेप करने से इनकार, कहा जिंदगी बचाना अधिक महत्वपूर्ण। जी हां, उच्चतम न्यायालय ने वायु प्रदूषण पर अंकुश लगाने के इरादे से काली पूजा के अवसर पर पश्चिम बंगाल में पटाखों की बिक्री और इसके इस्तेमाल पर प्रतिबंध लगाने के कलकत्ता उच्च न्यायालय के आदेश में हस्तक्षेप करने से इनकार कर दिया। न्यायालय ने कहा कि कोरोना महामारी के दौरान जीवन बचाना अति महत्वपूर्ण है। न्यायमूर्ति धनंजय वाई चंद्रचूड़ और न्यायमूर्ति इंदिरा बनर्जी की अवकाशकालीन पीठ ने कहा कि यद्यपि पर्व महत्वपूर्ण है, लेकिन इस समय महामारी के दौर में जीवन ही खतरे में है। शीर्ष अदालत वायु प्रदूषण की वजह से काली पूजा और छठ पूजा सहित आगामी त्योहारों के अवसर पर पटाखों के इस्तेमाल और उनकी बिक्री पर प्रतिबंध लगाने के कलकत्ता उच्च न्यायालय के 5 नवंबर के आदेश के खिलाफ गौतम रॉय और बड़ा बाजार फायर वर्क्स डीलर्स एसोसिएशन की अपील पर सुनवाई कर रही थी। काली पूजा का पर्व शनिवार को आपको बता दें मनाया जाना है। पीठ ने कहा कि हम सभी इस स्थिति में जीवन के लिए संघर्ष कर रहे हैं। हम सभी के घरों में वृद्धजन हैं। इस समय ऐसी स्थिति है कि जहां जीवन बचाना अधिक महत्वपूर्ण है और उच्च न्यायालय जानता है कि वहां पर किस चीज़ की ज़रूरत है। BIHAR चुनाव के नतीजों को लेकर कांग्रेस और आरजेडी पर गिरिराज सिंह ने कसा तंज, बोले खिसियानी बिल्ली खंभा नोचे। जी हां, BIHAR विधानसभा चुनाव में बहुमत से मिली जीत और अन्य राज्यों के उपचुनावों में भारी सफलता को लेकर बीजेपी के नेता गदगद हैं। इस दौरान विरोधी दलों पर हमला करने से भी वे नहीं चूक रहे हैं। इसी कड़ी में एक बार फिर से अपने विवादित बयानों के कारण सुर्खियों में रहने वाले केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह का एक बयान फिर सामने आया है। केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने आरजेडी और कांग्रेस पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि कहावत है कि खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे, न तो कांग्रेस अपनी सीटें बचा पाई और न ही आरजेडी। जनता ने इन्हें नकार दिया है, ये इन्हें स्वीकार करना चाहिए। जनता ने नीतीश कुमार को नहीं बल्कि तेजस्वी को थका दिया। उन्होंने कहा कि महागठबंधन हारने के बाद भी सरकार बनाने का दावा कर रही है। पुराने आंकड़ों से भी ये नीचे चले जाने के बाद विलाप क्यों? BIHAR चुनाव के नतीजों को लेकर दिग्विजय सिंह ने कहा, नीतीश जी को बड़ा दिल करके तेजस्वी के लिए सीएम पद की अनुशंसा करनी चाहिए। जी हां, BIHAR विधानसभा चुनाव के नतीजे आ चुके हैं। इसके साथ ही एनडीए की सरकार बनने जा रही है। हालांकि तेजस्वी यादव की पार्टी आरजेडी ने सबसे अधिक सीटें विधानसभा चुनाव में जीती हैं।
चुनाव नतीजों के बाद बयानबाजी का दौर शुरू है। इसी बीच कांग्रेस के वरिष्ठ नेता दिग्विजय सिंह ने चुनाव नतीजों को लेकर अपनी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा कि नीतीश जी को बड़ा दिल करके तेजस्वी के लिए सीएम पद की अनुशंसा करनी चाहिए। आपको बता दें कि दिग्विजय सिंह ने कहा कि नीतीश जी को बड़ा दिल करके तेजस्वी के लिए मुख्यमंत्री के पद की अनुशंसा कर देनी चाहिए और जेडीयू के लोग जितने भी लोग हैं वो फॉर्मूला बना लें डिप्टी सीएम, जो भी पद उनको ठीक लगे। इस चुनाव में आपको बता दें कि आरजेडी को जहां 75 सीटों पर जीत मिली है तो वहीं बीजेपी को चौहत्तर सीट मिली है, जेडीयू 43 सीटें मिली हैं उसको और कांग्रेस ने 19 सीटों पर अपना कब्जा जमाया है। उत्तर प्रदेश के युवाओं को योगी सरकार का उपहार, UP में शुरू होगा मिशन रोजगार। जी हां, उत्तर प्रदेश के युवाओं के लिए अच्छी खबर। युवाओं को नौकरी और सेवा योजना के काम को अभियान का रूप देते हुए योगी सरकार मिशन रोजगार का आगाज करने जा रही है। मुख्यमंत्री ने नवंबर 2020 से मार्च 2021 तक प्रदेश में 50 लाख युवाओं को सेवा योजित करने का लक्ष्य तय किया है। यह सेवा योजना मनरेगा से अलग होगी। इसमें सरकारी पदों, परिषद, निगमों में खाली पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया तो पूरी होगी ही, सरकारी प्रयासों से निजी क्षेत्र में अथवा स्वरोजगार के नए अवसर भी सृजित किए जाएंगे। मिशन रोजगार की कार्य योजना तैयार है। दीपावली के बाद मुख्यमंत्री इसकी औपचारिक शुरुआत करेंगे। मुख्य सचिव राजेंद्र कुमार तिवारी ने शासन स्तर के उच्चाधिकारियों के साथ मिशन रोजगार की कार्य योजना पर विचार विमर्श कर अंतिम रूप दिया। जीतन राम मांझी का चिराग पासवान पर तंज, बोले जिस डाल पर बैठे उसे ही नहीं काटा करते। जी हां, BIHAR विधानसभा चुनाव में बहुमत मिलने के बाद अब एनडीए के नेता विरोधी दल और नेताओं पर तंज कसते हुए नजर आ रहे हैं। इसी कड़ी में एनडीए से अलग होकर चुनाव लड़ने वाले चिराग पासवान पर BIHAR के पूर्व सीएम और हम पार्टी के मुखिया जीतन राम मांझी ने तंज कसा है। उन्होंने कहा कि जिस डाल पर बैठे और उसी डाल को काट दे तो हश्र क्या होता है, ठीक उसी प्रकार से चिराग साहब ने जिस फोल्ड में वे रहे उसे ही बर्बाद और हराने का काम किया है। निश्चित तौर पर डाल तो कटी है, लेकिन उसके साथ ही वो भी गिरे हैं और अपने चिराग से ही भस्म हो गए हैं। उन्होंने कहा कि चिराग पासवान BIHAR चुनाव से पहले माइलेज लेना चाहते थे, लेकिन जनता जनार्दन ने उनको हवा हवाई कर दिया।